हेलो एवरीवन, तो इस वीडियो से हम अंतर्राष्ट्रीय मुद्दे या हमारे इंटरनेशनल इश्यूज जो हैं उसको कवर करेंगे। तो पहले टॉपिक्स देख लेते हैं, कौन कौन से टॉपिक हमें देखने हैं। तो देखिए, पहला जो टॉपिक हमारा वो यहाँ से आरंभ होगा, भारत ब्राज़ील डब्ल्यूटीओ विवाद, ईरान और परमाणु अप्रसार संधि, चीन म्यांमार गलियारा, मोतीहारी अमलेखगंज नेपाल पाइपलाइन, मैग्जिट, अरबी दुनिया का प्रथम परमाणु संयंत्र, भारत ब्राज़ील संबंध, तेल की कीमतों में गिरावट, हिंदू हिंद महासागर क्षेत्र में भारत की स्थिति, इजराइल फिलिस्तीन संघर्ष पर भारत फिलिस्तीन के पक्ष में, ग्रे लिस्ट में बना रहेगा पाकिस्तान, पड़ोसी पहले की नीति, भारत न्यूनतम स्वतंत्र प्रजातांत्रिक देशों में शामिल, अमेरिका चीन व्यापार युद्ध विराम, फ्रांस अमेरिका डिजिटल कर व्यवस्था वार्ता, ब्लू डार्ट नेटवर्क, अमेरिका में समन्वित वायु रक्षा शस्त्र प्रणाली विक्रय को मंजूरी दी, डेवलप्ड टैग, अमेरिका अंतर्राष्ट्रीय धार्मिक स्वतंत्रता आयोग ने भारत की रैंकिंग घटाई, अमेरिका ने विश्व व्यापार संगठन में अपनी वित्तीय अनुदान में कटौती की, अमेरिकी सेना तथा तालिबान के विरुद्ध युद्ध अपराधों की जांच को आईसीसी की स्वीकृति। चीन ने अमेरिका ने चीन के प्रभुत्व प्रभुत्व को समाप्त करने हेतु हिंद प्रशांत क्षेत्र में एक दशमलव पाँच अरब डॉलर की राशि को आवंटित किया। लीबिया संकट, सूडान संकट, अफ्रीका के सबसे धनी महिला द्वारा सार्वजनिक धन का दुरुपयोग, विश्व भर में महिला नेतृत्व एवं कोविड नाइन्टीन के विरुद्ध लड़ाई, पूरे विश्व में 1.36 करोड़ प्रवासी भारतीय, अंतर्राष्ट्रीय धार्मिक स्वतंत्रता संगठन, नीदरलैंड की डिजिटल पहचान योजना, स्टेप विद रिफ्यूजी अभियान, विलुप्त प्राय नेपाली भाषा सेके, ब्रेग्जिट, हिंद महासागर क्षेत्र प्रभाव में मेडागास्कर और कोमोरास का समावेश, रायसीना डायलॉग 2020, सागरमाथा संवाद, आसियान देशों का आभासी सम्मेलन, खाद्य असुरक्षा और मंत्रियों की बैठक, सार्क 2020 सम्मेलन, दक्षिण एशिया में धर्म एवं समाज पर ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय का सम्मेलन, तैंतीसवीं अफ्रीकी यूनियन शिखर सम्मेलन, यातना के विरुद्ध यूएन कन्वेंशन, विश्व आर्थिक मंच का पचासवां सम्मेलन 2020 और अंतर्राष्ट्रीय टिप्पणियाँ। ये हमारे टोटल जो है हमारे इश्यूज़ हैं, इसको हमें कवर करना है। तो जो हमारा फर्स्ट जो टॉपिक था वो था भारत ब्राज़ील डब्ल्यूटीओ विवाद। तो देखिए dispute of India and Brazil in WTO. क्या डिस्प्यूट है इंडिया और ब्राज़ील का, एक बार देखते हैं। देखिए, जनवरी 2020 में कई किसान समूहों ने केंद्र सरकार से मांग की है कि ब्राज़ील द्वारा विश्व व्यापार संगठन या डब्ल्यूटीओ वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन में भारत की चीनी सब्सिडी नीतियों के खिलाफ की गई शिकायत वापस लेने के लिए ब्राज़ील पर दबाव डाला जाए। ठीक है, तो ब्राज़ील ने शिकायत की थी कि चीनी सब्सिडी जो नीति है भारत की, उसके खिलाफ जो है डब्ल्यूटीओ में उन्होंने शिकायत की थी। और हमारे जो भारत के फार्मर्स हैं, किसान हैं, उन्होंने केंद्र सरकार से मांग की है कि ये दबाव डाला जाए ब्राज़ील पे कि वो अपनी शिकायत को वापस ले ले। विदित हो कि इस वर्ष गणतंत्र दिवस समारोह के मुख्य अतिथि ब्राज़ील के राष्ट्रपति जायर बोल्सोनारो थे। ठीक है ना। तो जो हमारा 2019 में जो हमारे आपके गणतंत्र दिवस दिवस पे जो मुख्य अतिथि थे वो थे ब्राज़ील के राष्ट्रपति जायर बोल्सोनारो। नेक्स्ट हमारा है, देखिए ब्राज़ील के आरोप हैं कि भारत ने हाल के वर्ष में गन्ने और चीनी के घरेलू समर्थन मूल्य में बड़े पैमाने पर वृद्धि की है। तो घरेलू समर्थन मूल्य जो है उसमें जो है भारत ने उसको इंक्रीज कर दिया है। ब्राज़ील के अनुसार भारत ने गन्ने के उचित और लाभकारी मूल्य को लगभग दो गुना कर दिया है। इसी के जो है इसी इशू को लेके जो ब्राज़ील है वो जो है डब्ल्यूटीओ में भारत के खिलाफ शिकायत दर्ज करता है। देखिए क्या है, ब्राज़ील दुनिया का सबसे बड़ा चीनी उत्पादक और निर्यातक देश है। ठीक है, तो वो प्रोडक्शन भी सबसे ज़्यादा करता है और निर्यात भी करता है, एक्सपोर्ट भी करता है। फरवरी 2019 में ब्राज़ील और कन्या कई अन्य देश जो हैं वो भारत के खिलाफ डब्ल्यूटीओ में शिकायत करते हैं और इन देशों का आरोप है कि भारत अपने किसानों को दी जाने वाली चीनी सब्सिडी वैश्विक व्यापार के नियमों के जो है खिलाफ हैं। ऑस्ट्रेलिया, ब्राज़ील, ग्वाटेमाला भारत के विशाल घरेलू बाजार में प्रवेश करने के लिए विश्व व्यापार संगठन के विवाद तंत्र उपयोग कर रहे हैं, क्योंकि इन देशों ने हाल के वर्षों में अपने चीनी उत्पादन का लगभग सत्तर प्रतिशत से अधिक निर्यात किया है। ठीक है, तो ये देश जो हैं वो भारत का जो भारत एक बहुत बड़ा मार्केट है, उसके मार्केट में वो एंट्री करना चाहते हैं। तो इन देशों को ये समस्या है कि भारत जो है जो इनका घरेलू समर्थन मूल्य है उसको जो है दोगुना कर दे रहा है, जिससे कि और देशों को नुकसान हो रहा है और यही मुद्दा लेके वो डब्ल्यूटीओ के पास जो है भारत के खिलाफ जो क्या करते हैं, वो शिकायत करते हैं। तो ये पूरा इशू था। नेक्स्ट है ईरान और परमाणु अप्रसार संधि। देखिए इसमें जो हमारा पहला टॉपिक था भारत ब्राज़ील डब्ल्यूटीओ विवाद, तो उसमें यही पूछ सकता है कि किसने जो है डब्ल्यूटीओ में कंप्लेन किया था, कौन कौन सी कंट्रीज़ थी। तो मेनली देख लीजिए कि ये जो है आपकी ब्राज़ील है, ऑस्ट्रेलिया है, ग्वाटेमाला है और और भी कुछ कंट्रीज़ थी जिन्होंने ये जो है इशू उठाया। ईरान और परमाणु अप्रसार संधि, Iran and non proliferation treaty. देखिए क्या है कि 20 जनवरी 2020 को ईरान द्वारा यह धमकी दी गई कि यदि यूरोपीय देश जैसे ब्रिटेन हो गए, फ्रांस या जर्मनी द्वारा इसके परमाणु कार्यक्रम विवाद को संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद ले जाता है, अगर यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल तक ले जाता है, तो ईरान जो है परमाणु अप्रसार यानी कि जो संधि है हमारी, जो नॉन प्रोलिफरेशन ट्रिटी है एनपीटी से बाहर होने पे विचार कर सकता है कि अगर उनका इशू जो है ये परमाणु जो विवाद का इशू है उसको जो है लेके अगर वो United Nations UN security council पे जाता है परमाणु कार्यक्रम को, तो वो जो है एनपीटी से बाहर हो जाएगा। ये कौन कहता है? ये ईरान की तरफ से धमकी दी गई। ठीक है, देखिए यूरोपीय देशों द्वारा संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद जाने की चेतावनी के कारण यूरोपीय देश फ्रांस, ब्रिटेन और जर्मनी का दावा है कि ईरान 2015 के परमाणु समझौते joint comprehensive plan of action के नियमों का उल्लंघन करते हुए परमाणु हथियार बनाने के प्रयास में है। तो देखिए 2015 में एक जो है आपका मीटिंग हुआ था जिसको कहते हैं joint comprehensive plan of action, ठीक है, तो उसका जो है उल्लंघन किया है और ये जो है परमाणु हथियार बनाने के लिए प्रयास कर रहा है। इस कारण यूरोपीय देशों ने चेतावनी दी है कि यदि ईरान परमाणु हथियार बनाने की कोशिश बंद नहीं करता है तो वह इस मुद्दे को सुरक्षित जो है लेके जाएगा, सुरक्षा परिषद में लेके जाएगा और इसकी शिकायत करेगा, जहां इस पर संयुक्त राष्ट्र के प्रतिबंध को लगाया जा सकता है। तो फिर यूएन क्या करेगी, इसका अपना जो है एक प्रतिबंध ईरान के ऊपर लगा देगी। देखिए ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना में 2015 में ईरान और संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के पांच स्थायी सदस्य, जो एक परमानेंट मेंबर्स होते हैं और एक नॉन परमानेंट, तो जो पांचों परमानेंट मेंबर्स होते हैं वो ईरान के साथ, जैसे कौन कौन से एक बार देख लेते हैं परमानेंट मेंबर्स, ध्यान रखिएगा, अमेरिका, रूस, चीन, फ्रांस, ब्रिटेन एंड जर्मनी। ठीक है, कौन कौन? अमेरिका, रूस, चीन, फ्रांस और ब्रिटेन, ब्रिटेन, ये तो पांच मेंबर्स हो गए। और अगर प्लस वन कर दे, फाइव प्लस वन जर्मनी को भी जोड़ ले, तो ये सारी जो छः कंट्रीज़ हैं मिलजुल के, ये ईरान के साथ जो है उनका एक वियना में 2015 में एक मीटिंग हुई थी, एक परमाणु समझौता हुआ था, जिसमें क्या हुआ था, ईरान के परमाणु कार्यक्रम पर नियंत्रण स्थापित हुआ और बदले में ईरान को वैश्विक व्यापार जैसे तेल हो गया, गैस हो गया, वित्तीय लेन देन इत्यादि में छूट दी गई थी। 2018 में अमेरिका इस समझौते से बाहर हो गया। ठीक है, अब अमेरिका बहुत सारे समझौतों से बाहर हो रहा है, तो अमेरिका जो है वियना में हुए समझौते से भी बाहर हो जाता है।
तथा इसके द्वारा ईरान पर कई तरह के आर्थिक प्रतिबंध लगा दिए गए, ठीक है ना। उनको क्या कहा गया था कि जो है बहुत सारी जो है छूट दी गई थी, जैसे व्यापार करने का, तेल और गैस जो है इन सब के एक्सपोर्ट का जो है कुछ छूट इस तरीके की दी गई थी, लेकिन अमेरिका निकल जाता है और ईरान पे कई तरीके के आर्थिक प्रतिबंध जो है वो लगा देता है। इस कारण से अमेरिका और ईरान के बीच तनाव में वृद्धि होती है, जो हाल में ही अमेरिका द्वारा ईरा, ईरान के रिवोल्यूशनरी आर्म गार्ड्स के शीर्ष जो उनके हेड होते हैं, जो चीफ होते हैं, कमांडर कासिम सुलेमानी को मारने के कारण वैश्विक रूप धारण कर लेती है। तो अमेरिका जो है ईरान के जो रिवोल्यूशनरी आर्म गार्ड्स के चीफ होते हैं, का जो कमांडर हैं, क्या नाम है उनका, कासिम सुलेमानी, उनकी जो है हत्या कर दी जाती है, उनको मार दिया जाता है। देखिए, ईरान द्वारा बयान जारी किया गया कि वह इसका राजनीतिक स्थिति में इसका बदला लेगा। वो कहता है कि वो इसका बदला लेगा और क्या है, इस हालातों में मिडिल ईस्ट की राजनीतिक स्थिति में अस्थिरता के बादल मंडराने लगे, है ना। भाई जो है सिचुएशन बिल्कुल अनसर्टेन हो जा रही है, है ना, स्टेबिलिटी नहीं रह जाएगी मिडिल ईस्ट में। तो क्या है कि इस तरह की स्थिति का प्रभाव वैश्विक जो व्यापार है उस पर पॉजिटिव तो होगा नहीं, क्योंकि जहाँ भी स्टेबिलिटी अनस्टेबिलिटी रहती है वहाँ से ट्रेड, बिजनेस, ये सारी चीज़ें जो है पॉसिबल नहीं हो पाती for the certain time of period. तो चीज़ें जो है क्या हो जाएंगी, निगेटिव हो जाएंगी, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, हम्म देखिए एनपीटी एक बार देख लेते हैं क्या होता है, नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी। देखिए परमाणु अप्रसार संधि जिसको कहते हैं नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी एनपीटी, एक अंतरराष्ट्रीय संधि है जिसका उद्देश्य परमाणु हथियार तथा परमाणु तकनीकी के प्रसार को रोकना है। क्या रोकना है? परमाणु हथियार ना बनने पाए और उसका प्रसार भी ना होना पाए, इनका ये जो है मेन एम होता है। इससे क्या होगा, नाभिकीय ऊर्जा का शांतिपूर्ण प्रयोग होगा और निःशस्त्रीकरण के लक्ष्य का को प्राप्त किया जा सकेगा, है ना। तो आर्म्स जो है डिसआर्म, डिसआर्म, आर्म को डिसआर्म करना है इनको और जो है एक पीसफुल एनवायरनमेंट को क्रिएट करना है। नाभिकीय जो ऊर्जा होती है, न्यूक्लियर एनर्जी है, उसका जो यूज़ है उसको किसी प्रोडक्टिव वे में एक पीसफुल तरीके से उसका यूज़ कर सकते हैं, ना कि जो है आर्म्स को बनाने में, ठीक है, न्यूक्लियर वेपन्स को बनाने में उसका यूज़ नहीं किया जाएगा। नेक्स्ट है, यह जो संधि है वो 1968 में हस्तांतरित हस्तांतरित की गई है, हस्ताक्षरित की गई, साइन किया गया। 1970 में अब जो है प्रभावी हो गया ये। तो याद रखना है कि जो है साइन कब किया गया, 1968 में, और जो प्रभावी हुआ उसके दो साल बाद ये प्रभावी 1970 में प्रभावी हो गया। इसके टोटल जो जो है वर्तमान में सदस्य हैं वो 190 सदस्य हैं। देखिए 1 जनवरी 1967 तक नाभिकीय हथियार बना लिए हों जो देश तथा उसका प्रयोग कर चुके हों, उन्हें ही नाभिकीय हथियार प्राप्त देश की संज्ञा दी जाएगी, ठीक है।
तो ये कहा जा रहा है कि जो न्यूक्लियर वेपन स्टेट हैं वो वही स्टेट हैं जो 1967 फर्स्ट जनवरी 1967 तक या उसके पहले तक जो है कोई भी आपका नाभिकीय हथियार है वो बना चुके हों या इसका यूज़ कर चुके हों, उनको जो है न्यूक्लियर वेपन स्टेट का दर्जा मिलेगा। लेकिन क्या है कि अब क्या ये फेयर है कि उसके पहले अगर किसी ने यूज़ कर लिया है तो वो न्यूक्लियर वेपन स्टेट है। अगर डिसआर्मामेंट की बात हो ही रही है, उसको डिसआर्म करना है तो वो सारी कंट्रीज़ को करना चाहिए, है कि नहीं है? तो अब देखिए इसमें क्या होता है कि भारत ने एनपीटी पर हस्ताक्षर नहीं किया। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि भारत ने एनपीटी पर हस्ताक्षर नहीं किया है, ठीक है। तो ये हमने डिटेल में देखा नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी। अब देख, जैसे एक बार और इसमें देख लीजिए कि जो ये संधि है वो 1968 में हस्ताक्ष-, हस्ताक्षर किया गया, हस्ताक्षरित हुई और 1972 में ये प्रभावी हुआ, ठीक है। नेक्स्ट जो हमारा है वो है चीन म्यांमार गलियारा। देखते हैं चाइना म्यांमार इकोनॉमिक कॉरिडोर क्या है। चीन और म्यांमार के बीच राजनयिक संबंधों के 70 वर्ष पूरे होने पर चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने म्यांमार की यात्रा की, ठीक है। तो देखिए क्या होता है कि उनके जो राजनयिक संबंध थे उसको, उसके पूरा होने के उपलक्ष्य में जो शी जिनपिंग है वो म्यांमार का जो है दौरा करते हैं। अब देखिए यात्रा का जो केंद्र है क्या है, चीन के राष्ट्रपति की इस बहुप्रतीक्षित यात्रा के केंद्र में तीन स्तंभ हैं, तीन पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं इस यात्रा को लेके। पहला क्या है, क्याक्यूप्यू क्षेत्र। अब देखिए उनका अपना थोड़ा सा अलग जो है उनका प्रोनाउंसिएशन होता है, लेकिन इसमें मैं समझ पाती हूँ कि ये है क्या क, क्या क्यू, क्या कप्यू क्षेत्र, ठीक है ना, ये the Kyaukphyu special economic zone. दूसरा क्या है इंपॉर्टेंट चीज़ है जो China Myanmar border economic cooperation zone, और थर्ड है न्यू यांगून सिटी, ठीक है। तो फर्स्ट क्या था, क्या कप्यू क्षेत्र या क्या कप्यू स्पेशल इकोनॉमिक जोन, दूसरा है China Myanmar border economic cooperation, third है न्यू यांगून सिटी। तो तीन जो है आपके बहुत बड़े-बड़े जो मुद्दे हैं, देखते हैं इन तीनों परियोज जो तीनों परियोजनाएं हैं वो चीन म्यांमार आर्थिक गलियारा का अभिन्न हिस्सा हैं, ठीक है। चीन म्यांमार आर्थिक गलियारा चीन की महत्वपूर्ण बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का हिस्सा है, ठीक है। ये सारी चीज़ें हमने बहुत बार पीछे जो है हमने Current Affairs में किया होगा। हम्म, देखिए यात्रा के दौरान हुए जो कुछ इम्पोर्टेंट समझौते हैं वो क्या हैं। तो चीन के जो राष्ट्रपति हैं शी जिनपिंग और म्यांमार के काउंसलर ऑन सान सू की के बीच थर्टी थ्री तैंतीस समझौतों पे हस्ताक्षर किए गए। इसमें से कुछ ऐसे थे, दोनों के बीच दक्षिण पश्चिम चीन से हिंद महासागर को जोड़ने वाली रेलवे लाइन को लेकर भी समझौता हुआ। आंग सान सू की द्वारा पश्चिमी देशों के द्वारा म्यांमार को रोहिंग्या के मामले पे घेरने के लिए जो उस सारी जो है घेरने की बातचीत चल रही थी उस पर भी जो है डिस्कस हुआ।
नेक्स्ट हमारा है गाम्बिया द्वारा अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में म्यांमार के खिलाफ इस मुद्दे को लेकर मुकदमा दायर किया गया। ठीक है ना, जो गाम्बिया है उसके द्वारा अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में म्यांमार के खिलाफ जो है एक मुकदमा भी दायर कर दिया गया। तो इसके इसके भी उस पर बात हुई, इस पर भी विचार किया गया। अब नेक्स्ट जो हमारा है, ये जो आपका चीन और म्यांमार का इकोनॉमिक कॉरिडोर है उसका इंडिया पे क्या इफेक्ट पड़ सकता है। तो देखिए, अगर चीन जो है बंगाल की खाड़ी तक अपना जो अपनी परियोजनाएं हैं उसको आगे बढ़ा लेता है तो ऐसी स्थिति में वह अपने सैनिक जो बेड़े हैं और जहाज़ को तैनात वहाँ पे कर लेगा, जो भारत के लिए एक बहुत अच्छी स्थिति तो नहीं होगी, तो भारत को ये असहज कर देता है। ठीक है, नेक्स्ट हमारा है मोतीहारी अमलेखगंज नेपाल पाइपलाइन। तो देखिए मोतीहारी अमलेखगंज जो पेट्रोलियम पाइपलाइन है वो क्या है? 10 सितंबर 2019 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और नेपाल के प्रधानमंत्री केपी शर्मा ओली और दक्षिण एशिया की ओली द्वारा दक्षिण एशिया की पहली सीमा पार जाने वाली पेट्रोलियम उत्पाद के पाइपलाइन का उद्घाटन किया गया। जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं देख लेते हैं। यह जो पाइपलाइन है वो बिहार के मोतिहारी से नेपाल के अमलेखगंज को जोड़ती है। बिहार के मोतिहारी से नेपाल के अमलेखगंज को जोड़ती है। 69 किलोमीटर लंबी मोतिहारी अमलेखगंज पाइपलाइन कितने किलोमीटर है? 69 किलोमीटर। पाइपलाइन नेपाल के लोगों को किफ़ायती लागत पर स्वच्छ पेट्रोलियम उत्पाद उपलब्ध करा देगी और इस पाइपलाइन की क्षमता 2 मिलियन मैट्रिक टन प्रतिवर्ष है। यह पाइपलाइन जो है बिहार के बेगूसराय जिले के बरौनी रिफाइनरी से दक्षिण पूर्वी नेपाल के अमलेखगंज तक ईंधन का परिवहन करेगी। कहाँ से करेगी? बेगूसराय के बरौनी रिफाइनरी से नेपाल के अमलेखगंज तक करेगी। किसका? ईंधन का परिवहन। अमलेखगंज जो है वो पूर्वी चंपारण जिले के रक्सौल सीमा पर स्थित है। ठीक है, अब पूछेगा अगर कि अमलेखगंज जो है कहाँ पे स्थित है तो उसकी स्थिति जो है पूर्वी चंपारण जो जिला है उसके रक्सौल सीमा पर स्थित है। देखिए अमलेखगंज ईंधन डिपो की भंडारण क्षमता 16,000 किलोमीटर पेट्रोलियम उत्पादों किलो लीटर पेट्रोलियम उत्पादों को स्टोर करने की होगी। कितनी? 16,000 किलो लीटर पेट्रोलियम उत्पाद को स्टोर कर पाएगी। मोतिहारी अमलेखगंज पाइपलाइन परियोजना पहली बार वर्ष 1969 में प्रस्तावित की गई थी, लेकिन कार्य की प्रगति बहुत धीमी रही और वर्ष 2014 में नरेंद्र मोदी जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं, काठमांडू दौरे के बाद की परिस्थितियाँ जो है थोड़ी सी चेंज होने लगी। जो डेवलपमेंट जो एक्टिविटीज़ हैं या जो पुराने जो प्रोजेक्ट्स पड़े हैं पेंडिंग में वो थोड़े से स्पीड में आ गए। ठीक है, अब देखिए मैग्जिट, हमने ब्रेग्जिट का कॉन्सेप्ट बहुत बार सुन लिया, अब देखिए मैग्जिट क्या होता है। तो देखिए आठ जनवरी 2020 को ब्रिटेन के राजकुमार हैरी और उनकी पत्नी मेघान ने इंस्टाग्राम पर वित्तीय रूप से स्वावलंबी बनने तथा शाही परिवार के वरिष्ठ सदस्य होने के दायित्व से स्वयं को अलग करने का फैसला किया है, उसकी घोषणा भी कर दी है और इसी घोषणा को जो है मैग्जिट समझौता कहा गया। ठीक है, क्या है कि उन्होंने कहा कि हम जो है वित्तीय तौर पर स्वावलंबी बनेंगे और हम जो है शाही परिवार के जो वरिष्ठ सदस्य हैं उसका दायित्व हम अपने आप से अलग करते हैं, मतलब हम वो दायित्व का निर्वहन नहीं करेंगे। तो इसी को जो है मैग्जिट कहा गया है। और इस मैग्जिट समझौते के तहत वो अपना कुछ समय उत्तरी अमेरिका में बिताएंगे, मतलब नॉर्थ अमेरिका चले जाएंगे। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं क्या है। मैग्जिट समझौते की घोषणा के उपरांत ब्रिटेन की महारानी ने गत तेरह जनवरी को शाही परिवार की एक बैठक बुलाई, जिसे सोंद्रिन धम शिखर कहा गया। का, क्या कहते हैं उसको? सोंद्रीन धम शिखर। ठीक है, मैग्जिट समझौते के तहत राजकुमार हैरी और उनकी पत्नी अब ब्रिटेन के शाही परिवार का हिस्सा नहीं होंगे और वे रॉयल हाइनेस जैसी <clears throat> excuse me <clears throat> जैसी उपाधियों, टाइटल्स को का उपयोग भी नहीं करेंगे। तो देखिए मैग्जिट समझौता है किस प्रकार ब्रेग्जिट समझौते से अलग है। तो देखिए ब्रेग्जिट जो समझौता है वो ब्रिटेन को यूरोपीय संघ से अलग करने की का मार्ग प्रशस्त किया, ठीक है। लेकिन वहीं जो मैग्जिट समझौता है उनकी शर्तों के तहत केवल राजकुमार हैरी और उनकी पत्नी मेघान शाही परिवार के आधिकारिक स्तर से वो अलग हो गए हैं। ठीक है, ये दोनों में डिफरेंस है। अब नेक्स्ट हमारा है अरबी दुनिया का प्रथम परमाणु संयंत्र। तो देखिए क्या इशू है, हाल में ही संयुक्त अरब अमीरात ने विश्व के प्रथम परमाणु संयंत्र हेतु एक कार्यकारी लाइसेंस जारी किया है। 2020 में विद्युत उत्पादन प्रारंभ करने की दिशा में मार्ग प्रशस्त करेंगे। ठीक है ना, तो ये अरब वर्ल्ड का फर्स्ट न्यूक्लियर पावर प्लांट है। ठीक है, देखिए अबू धाबी में स्थित बाराकाह परमाणु ऊर्जा संयंत्र जिसका निर्माण कोरियाई विद्युत ऊर्जा निगम के द्वारा किया जा रहा है। तो क्या नाम है इसका? अबू धाबी में स्थित है और उसका नाम है बाराकाह। ठीक है, बाराकाह परमाणु संयंत्र। और किसके द्वारा किया जा रहा है? कोरियाई विद्युत ऊर्जा निगम के द्वारा इसका निर्माण करा जा रहा है। ठीक है, ये जो है 2017 में प्रारंभ कर दी गई थी योजना। और बारह कार में कुल चार रिएक्टर, परमाणु रिएक्टर मतलब परमाणु भट्टियाँ, चार रिएक्टर हैं टोटल और उसमें स्थापित किए जाएंगे, जिनकी कुल क्षमता होगी 5600 मेगावाट, यानी कि 5600 मेगावाट उसकी पूरी जो टोटल क्षमता होगी। तो देखिए ये क्या है कि देश की वर्तमान स्थापित ऊर्जा उत्पादन क्षमता का ये पांचवा हिस्सा होगी। ठीक है, यह संयंत्र फारस की खाड़ी के तट पर एक विरल आबादी वाली मरुस्थलीय पट्टी पर स्थित है। तो ये संयंत्र कहाँ पे स्थित है? ये पारस की खाड़ी के तट पर स्थित है।
तो इसमें इंपॉर्टेंट जो पॉइंट था वो ये ये था कि बारह का परमाणु ऊर्जा संयंत्र कहाँ पे है, तो ये आपका कहाँ पे है, अबू धाबी में, ठीक है। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है वो है भारत ब्राज़ील संबंध। भारत और ब्राज़ील का संबंध क्या है हम देखते हैं। तो देखिए, लोकतांत्रिक स्वरूप और बहुलतावाद ऐसे मूल्य हैं जो ब्राज़ील और भारत को एक दूसरे से करीब के करीब ले आते हैं, ठीक है ना। अब लोकतांत्रिक स्वरूप, यहाँ वो भी लोकतांत्रिक कंट्री है, डेमोक्रेटिक है, और इंडिया भी डेमोक्रेसी है, तो कहीं ना कहीं एक कनेक्शन है दोनों कंट्रीज़ का आपस में, ठीक है। वर्तमान वैश्विक व्यवस्था की विशेष सामरिक संरचना और उपनिवेशवाद से स्वतंत्रता के पश्चात भारत और ब्राज़ील की महत्वाकांक्षाओं एवं राष्ट्रीय हितों की समानता की पृष्ठभूमि में दोनों देश ने संबंधों का लगभग पाँच दशक पुराना इतिहास स्वयं में कई राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक परतों को समेटे हुए हैं, ठीक है। तो देखिए, ये एक जो है इंट्रोडक्शन बता रहे हैं। देखिए क्या है कि जो ब्राज़ील है वो भी कभी कॉलोनी था और इंडिया भी कभी कॉलोनी था, और उसके जब दोनों देश इंडिपेंडेंट हुए, आज़ाद हुए, तभी से जो पाँच दशक हो गए, पचास सालों से वो अपनी जो है एक दूसरे से एक बॉन्ड शेयर करते हैं, चाहे वो आर्थिक हो, चाहे वो राजनीतिक हो, सामाजिक हो, ठीक है, सांस्कृतिक हो। भारत और ब्राज़ील के संबंधों को महत्व प्रदान करते हुए बहुत ही महत्वपूर्ण जो है एक कदम उठाया गया। यहाँ पे <clears throat> इकहत्तरवें गणतंत्र दिवस के अवसर पर ब्राज़ील के राष्ट्रपति जेयर बोल्सोनारो को मुख्य अतिथि के रूप में आमंत्रित किया गया है, ठीक है। अब ये इंपॉर्टेंट है कि जो है इकहत्तरवें गणतंत्र दिवस पे आमंत्रित किया गया ब्राज़ील के राष्ट्रपति को जो है जेयर बोल्सोनारो। अब देखिए महत्व क्या है। देखिए ब्राज़ील का इंडिया के लिए महत्व हम देखते हैं तो ब्राज़ील और जो भारत है विभिन्न द्विपक्षीय मंचों, ठीक है, जो बाइलेटरल जो आपके इस तरह कोई भी बाइलेटरल हो रहा है वहाँ पे, कोई बाइलेटरल मंच है वो प्रदान कर रहा है एक दूसरे को, जैसे ब्रिक्स है, ठीक है ना, जैसे ब्रिक्स है तो वहाँ ब्रिक्स में भी, जी ट्वेंटी में भी और I B S A, international solar alliance I S A, ठीक है ना, कहाँ है इसका हेडक्वार्टर ये बता दीजिएगा। ऐसे बहुत बड़े द्विपक्षीय निकायों जैसे यूएन है, डब्ल्यू टी ओ, यूनेस्को है, डब्ल्यू I P O है, है ना, वीपो बोलते हैं इसको, इसमें साझा करते हैं, ठीक है ना। एक तो होता है मल्टी लेटरल, एक होता है बाईलेटरल, जिसमें दो कंट्रीज एक दूसरे से बहुत सारी चीज़ें जो शेयर्ड कनेक्शन है, बहुत सारी एक दूसरे की जो चीज़ें हैं वो शेयर करते हैं, ठीक है। तो ऐसे ही जो ब्राज़ील और जो भारत है उनका जो है बहुत सारे द्विपक्षीय मंच हैं, उनसे वहाँ पे जो है कनेक्टेड हैं। देखिए पृथ्वी के फेफड़े कहे जाने वाले अमेजन वन जो वर्षा वन है ब्राज़ील के लगभग 40% हिस्से में फैले हुए हैं, ठीक है। 40% जो एरिया है ब्राज़ील का वो क्या, वो क्या है, अमेजन जो है वर्षा वन है, ठीक है।
इस लिहाज से ब्राज़ील के पास वन संपदा का एक विशाल भंडार मौजूद है और अमेजन वर्षा वन जलवायु परिवर्तन की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है, ठीक है, जिसके कारण ब्राज़ील भी इस संदर्भ में काफ़ी महत्वपूर्ण हुआ। तो अमेजन जो वर्षा वन है वो जलवायु परिवर्तन जो जिस तरीके से हो रहा है तो वो क्या है, इसको पृथ्वी का फेफड़ा कहा जाता है और फेफड़े का क्या काम है आपको पता है। तो वो जो है अगर अमेजन का फोर्टी, जैसे जो ब्राज़ील है उस फोर्टी परसेंट एरिया पूरा अमेजन कवर करता है, तो अगर ये अमेजन वर्षावन इतना इंपॉर्टेंट है तो ये बात भी जाहिर है कि ब्राज़ील बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब भारत ब्राज़ील का हम संबंध देख लेते हैं। तो हमने देखा कि बहुत सारे द्विपक्षीय मंच हैं जहाँ पे ये लोग एक दूसरे से कनेक्ट हैं, जैसे आपका ब्रिक्स हो गया, जी ट्वेंटी है, आई बी एस ए है, I S A है, और बहुत सारे बहुपक्षीय निकायों में जैसे यू एन है, डब्ल्यू टी ओ, यूनेस्को, विपो, तो ये सारी चीज़ें तो हैं ही। साथ में भारत और ब्राज़ील का एक संबंध भी है। क्या है? वाणिज्यिक संबंध के बारे में पहले देखते हैं। देखिए, संपूर्ण लैटिन अमेरिका और कैरेबियन जो आपके क्षेत्र हैं, कैरेबियन जो एरिया है, में ब्राज़ील भारत के लिए सबसे महत्वपूर्ण व्यापारिक साझेदारों में से एक है। भारत ब्राज़ील द्विपक्षीय व्यापार में पिछले दो दशकों में काफ़ी जो है वृद्धि हुई है। कीमतों में वैश्विक गिरावट और ब्राज़ील में आई आर्थिक मंदी ने ब्राज़ील के समग्र व्यापार को प्रभावित किया है। ये बात बिल्कुल सही है कि जो वैश्विक गिरावट, जो एक्चुअली मंदी जो है वो आर्थिक मंदी ब्राज़ील में बहुत ज़्यादा, और एक तरीके से जो विश्व है वो भी एक तरीके की आर्थिक मंदी में ही था इस कुछ समय से, तो उसकी वजह से जो आर-, जो ब्राज़ील का व्यापार है वो बहुत ज़्यादा प्रभावित हुआ है। इस प्रतिकूल, इसका प्रतिकूल प्रभाव दोनों देशों के व्यापार पर भी देखने को मिला, ठीक है। 2015 और 2016 में 7.9 बिलियन डॉलर और 5.6 बिलियन डॉलर तक जो है ये आ गया था दोनों का व्यापार, ठीक है। लेकिन अगर हम देखें तो 2018-19 में इसमें कुछ, कुछ सुधार देखने को मिला है और दोनों देश जो है उनके मध्य द्विपक्षीय व्यापार, ठीक है ना, बाइलेटरल जो ट्रेड होता है 8.2 बिलियन डॉलर पहुंच गया है, जो कि पिछले वर्ष के मुकाबले 7% अधिक है, ठीक है। निवेश संबंध अगर देखें तो अभी हमने व्यापार संबंध देखा, निवेश संबंध में क्या है कि 2018-19 में भारतीय कंपनियों ने ब्राज़ील में लगभग 6 बिलियन डॉलर का निवेश किया है और ब्राज़ील ने भारत में जो निवेश किया है, भारत में किया गया ब्राज़ील जो है इस दौरान ब्राज़ील से भारत में जो निवेश किया गया वो बहुत कम रहा। इंडिया ने ज़्यादा निवेश किया है 6 बिलियन डॉलर का, लेकिन ब्राज़ील का जो निवेश था वो काफ़ी कम था। लेकिन आने वाले समय में इसके बढ़ने की उम्मीद है। भारतीय जो निवेशक हैं वे मुख्यतः ब्राज़ील के IT, pharmaceutical, energy, कृषि व्यवसाय, खनन और इंजीनियरिंग क्षेत्रों में निवेश कर रहे हैं। ब्राज़ील के निवेशकों ने मुख्यतः भारत के ऑटोमोबाइल सेक्टर्स में, IT में, खनन में, ऊर्जा में और जैव ईंधन में निवेश किया है। तो ये हमारा भारत और ब्राज़ील का संबंध था।
नेक्स्ट जो पॉइंट है वो है तेल की कीमतों में गिरावट, ठीक है, फॉल इन ऑयल प्राइसेस। तो देखिए हाल में ही ब्लूमबर्ग मीडिया रिपोर्ट के अनुसार कोविड नाइन्टीन महामारी के चलते संयुक्त राज्य अमेरिका के तेल बाजार में वेस्ट टेक्सास इंटरमीडिएट डब्ल्यूटीआई के तेल की कीमतें 40.32 डॉलर प्रति बैरल तक गिर गई है और ये गिरावट बहुत ज़्यादा है। तो जो है ब्लूमबर्ग जो है रिपोर्ट देती है, उसमें वो बता रही है कि जो भी सिचुएशन अभी कोविड की वजह से चल रहा है उसकी वजह से जो तेल की कीमतें हैं वो चालीस दशमलव तीन दो डॉलर प्रति बैरल तक गिर गई है। अब देखिए ब्लूमबर्ग ने अपनी रिपोर्ट में बताया कि तेल की कीमत का इतना कम स्तर पूर्व में द्वितीय विश्व युद्ध के तुरंत बाद देखने को मिला था। मतलब ये इतनी एडवर्स सिचुएशन है कि ऐसी सिचुएशन इतना ज़्यादा कम जो है गिरावट जो हुई है तेल में वो सेकेंड वर्ल्ड वॉर के जस्ट बाद देखने को मिला था। वर्तमान में तेल की कीमत शून्य अंक से भी नीचे हो गया है, ठीक है। इस गिरावट के साथ जो तेल की कीमत है वो निगेटिव में शून्य से भी नीचे चला गया है। इस मूल्य पर कच्चे तेल के विक्रेता को ही प्रत्येक बैरल की खरीद पर खरीदार को चालीस डॉलर का भुगतान करना पड़ रहा है, ठीक है ना, कि जो विक्रेता है उसको ही जो है चालीस डॉलर का भुगतान करना पड़ रहा है खरीदने वाले को, ठीक है। तो इसका रीज़न क्या है, क्या कारण है आखिर देखते हैं। देखिए क्या है कि वायदा जो कारोबार होता है उसमें खरीद का एक खास समय में निर्धारित कीमत पर कच्चा तेल वायदा खरीदने के लिए सौदा करता है। क्या है एक बार फिर से देखते हैं। जो वायदा कारोबार में खरीदार जो होता है एक खास समय में निर्धारित कीमत पर एक टाइम जो है पर्टिकुलर टाइम पे एक जो एक सर्टेन अमाउंट पे जो है आपका कीमत भी निर्धारित कर दिया जाता है, उसी पर कच्चा तेल खरीदने तेल वायदा खरीदने के लिए समझौता किया जाता है। मतलब उसी अमाउंट पे टाइम हमने पर्टिकुलर टाइम पे हमने डिसाइड कर लिया है कि इसी पर्टिकुलर जो है प्राइस में हम कच्चा तेल को खरीदेंगे या बेचेंगे, ठीक है। अब होता क्या है कि गिरावट की जो मुख्य वजह है वो ताज़ा डिलीवरी लेने और भंडारण लागत से बचने के लिए कारोबारियों द्वारा अपने माल घटाए जाने की कोशिश करना है। अब क्या है कि अब आप ये सोच सकते हैं कि ऐसा भी क्या है कि ना बेचिए, फिर अगर वो फोर्टी परसेंट उनको देना पड़ रहा है, जब कोई आ रहा है तो वो ज़ीरो है, प्राइस ज़ीरो में चला गया है, इवन फोर्टी परसेंट बेचने वाले को देना पड़ रहा है कि आप सामान ले जाइए। तो उसका कारण ये है कि देखिए डिलीवरी अगर नहीं होगी तो भंडारण यानी कि उस चीज़ को इकट्ठा करके रखने की जो जो आपका कॉस्ट है वो और भी आ जाता है, तो वो अपना माल घटाने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। अमेरिकी तेल के लिए बेंचमार्क कीमत कोविड नाइन्टीन महामारी के प्रसार से पहले पचास डॉलर प्रति बैरल थी और मौजूदा कमजोरी वैश्विक मांग के एक तिहाई की गिरावट की वजह जो है की गिरावट वजह से आई है।
देखिए, अमेरिका में लॉकडाउन के बाद लोगों द्वारा ईंधन का कम इस्तेमाल किया जा, किए जाने से मांग में कमजोरी को बढ़ावा मिला है, ठीक है ना। तो हमारी मांग जो है कम हो गई है, हर जगह से जो है डिमांड कम हो गई, क्योंकि अब क्या है कि कोविड जो नाइन्टीन का सिचुएशन है उसकी वजह से ट्रांसपोर्टेशन भी हर जगह लॉकडाउन है, तो सारी चीज़ें एक तरीके से स्लो ही हैं, इंडस्ट्री नहीं चल रही है, जो है ट्रांसपोर्टेशन नहीं है, लोगों को नीड नहीं है इतनी ज़्यादा, तो क्या है मांग में बहुत ज़्यादा कमी आ गई है। अब देखिए, ओपेक जो कंट्रीज़ हैं वो रूस, अमेरिका और जी ट्वेंटी देशों समेत तेल उत्पादक जो और लोग हैं, तेल उत्पादकों द्वारा वैश्विक उत्पादन प्रतिदिन एक करोड़ बैरल तक घटाने को लेकर सहमति जताई गई है कि जो उत्पादन है उसको डिक्रीज़ कर दिया जाए, क्योंकि डिमांड नहीं हो रही है तो फिर प्रोडक्शन करने का कोई मतलब नहीं है, ठीक है। अब कीमत, कीमतों को रोकने के उपाय देखिए क्या कर सकते हैं। कीमतों के गिरावट को रोकने के लिए जुलाई और दिसंबर में इसे सतहत्तर लाख बैरल प्रतिदिन और 2022 तक अट्ठावन लाख बैरल प्रतिदिन तक करने की योजना की गई है। तेल की कीमतों में उतार चढ़ाव के क्या कारण हैं, देख लेते हैं एक बार क्या कारण है आखिर में। तो देखिए, आर्थिक विशेषज्ञों का क्या मानना है कि तेल की कीमतें विभिन्न कारकों से प्रभावित होती हैं। कौन-कौन से रीजंस हैं क्यों तेल की कीमतें घट और बढ़ती हैं। तो पहला जो एक विशेष रूप से जो पेट्रोलियम निर्यातक कंट्रीज़ के संगठन है ओपेक द्वारा किए गए उत्पादन के बारे में निर्णयों के प्रति उत्तरदायी है, ठीक है ना। जो ओपेक कंट्रीज़ हैं जो, जो प्रोडक्शन करती हैं ऑयल का, जो वो सारे डिसीजन लेती हैं, कहीं ना कहीं वो डिसीजन अब वो आपस में मिलकर किसी भी चीज़ का निर्णय करती हैं, ठीक है। देखते हैं पहले जो तेल की कीमत है वो नकारात्मक क्यों हो गई, निगेटिव क्यों हो गई है। तो देखिए, जो सप्लाई का लॉ क्या होता है, जानते हैं कि तेल के उत्पादन में कटौती या तेल के कुएँ को पूरी तरह से बंद करना एक कठिन कार्य होता है, क्योंकि इसे फिर से शुरू करना बेहद महँगा हो जाता है और बहुत ही कठिन हो जाता है। तो अगर डिमांड नहीं है तो ये पॉसिबल नहीं है कि तेल के कुएँ को बंद कर दिया जाए और उत्पादन ना किया जाए, क्योंकि इसको फिर से रीओपन करना जो है बहुत ही ज़्यादा कॉस्टली पड़ जाता है, ठीक है ना। इसके क्योंकि इससे फिर से जो है हम शुरू करने में हमारा बहुत लागत लग जाएगा, तो हमें ये लगता है कि चलो ठीक है, हम जो है सप्लाई कर सकते हैं, हम सेल कर सकते हैं, और भंडारण से ज़्यादा हमें ईजी होता है कि जो भी तेल प्रोड्यूसर जो कंट्रीज़ हैं वो जो है पे करके ही जो है ले सामान जो है अपना दे देती हैं, निगेटिव में ही दे दे रही हैं, ठीक है। इसके अतिरिक्त यदि कोई देश उत्पादन में कटौती करता है तो देश बाजार में हिस्सेदारी निर्यात खोने के जोखिम का जोखिम भी रखता है। क्या है कि अगर उत्पादन में कटौती कर दे, एक नियम ये भी है कि अगर प्रोडक्शन नहीं कर रहा है बिल्कुल, तो भी जो है वो हिस्सेदारी जो है वो खो देगा अपना।
कई तेल उत्पादन बंद करने के बजाय कम कीमतों पर भी अपना तेल से छुटकारा की बिक्री करना चाहते हैं, क्योंकि मई माह में तेल की बिक्री पर मामूली नुकसान की तुलना में फिर से तेल उत्पादन शुरू करना ज़्यादा महंगा होगा। देखिए यही है सीधे कि या तो बिजनेस ही बंद कर दिया जाए या फिर हम अभी बिजनेस जो है हम थोड़ा सा नुकसान में या नेगेटिव में हम कर ले रहे हैं, बाद में सिचुएशन नॉर्मल होगी तो वो सारी चीज़ें जो है फिर से स्टार्ट हो जाएंगी। तो यही सीन है यहाँ पे। अब देखिए मांग का क्या नियम है, डिमांड, डिमांड लॉ क्या है, लॉ ऑफ डिमांड। देखिए उपभोक्ता या आयातक जो हैं देश तेल अनुबंधों से बाहर आना चाहते थे, लेकिन तेल निर्यातक जो हैं, ठीक है ना, जो तेल निर्यात कर रहे हैं, एक्सपोर्ट कर रहे हैं, वो इन देशों को अधिक तेल खरीदने के लिए मजबूर करना चाहते थे, जबकि इन देशों के पास तेल को भंडारित करने के लिए कोई जगह नहीं थी। तो जो उपभोक्ता हैं जो आयात कर रहे हैं तेल को, जैसे इंडिया है वो तेल को आयात कर रही है, तो ये तेल जो अनुबंध है उससे बाहर आना चाहती है, लेकिन निर्यातक हैं वो उनके ऊपर जो है प्रेशर करते हैं कि आप ज़्यादा तेल खरीदिए। प्रॉब्लम ये होती है कि तेल ज़्यादा तो खरीद लिया जाए, लेकिन तेल को भंडारण करने की जो क्षमता है वो नहीं होती कंट्रीज़ के पास। आपातकालीन समाधान क्या हो सकता है? देखिए खरीदार और विक्रेता दोनों पक्ष तेल अनुबंध से छुटकारा पाना चाहते थे और डब्ल्यू टी I तेल अनुबंध की कीमतें शून्य से भी नीचे चली गई थी। अतः अल्प जो थोड़े से समय के लिए, अल्पावधि के लिए तेल आपूर्तिकर्ता अनुबंध धारक देशों को 40 डॉलर प्रति बैरल के भुग, का भुगतान भी करना चाहते हैं कि तेल का उत्पादन बंद ना हो। तो पूरा ये है कि वो उत्पादन बंद नहीं करना चाहते थे। और इस पे जो इन सारी ये सारी सिनेरियो है, इसका इंडिया पे क्या इफेक्ट पड़ता है? देखिए भारत दुनिया में तेल का तीसरा सबसे बड़ा आयातक है, ठीक है, इंपोर्ट करता है इंडिया, सब तीसरे नंबर पे सबसे ज़्यादा तेल इंपोर्ट करता है। और तेल कीमतों में कमी से इसे लाभ भी मिल सकता है, लेकिन भारत में उत्पादों की कीमतें जो कीमत है उनके अपने मानक सूचकांकों से जुड़ी होती हैं, ठीक है ना। तो भारत में क्या है कि जो उत्पादों की जो कीमतें होती हैं उनके अपने मानक सूचकांक होते हैं। इसके अलावा क्या है कि डॉलर के मुकाबले रुपए के 76.63 कितना छिहत्तर दशमलव छः तीन तक फिसलने से तेल कीमतों में होने वाला लाभ जो है वो कहीं ना कहीं कंट्रोल्ड हो गया, सीमित हो गया है, ठीक है। क्यों? क्योंकि हमें पेमेंट तो देखिए पे, हमारा जो रुपया है वो कमज़ोर हो रहा है, एक जगह से हमें फ़ायदा हो रहा है तो दूसरे जगह से हमें लॉस भी हो रहा है, तो वो कंपनसेट हो जा रहा है कहीं ना कहीं, ठीक है। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है वो है हिंद महासागर क्षेत्र में भारत की स्थिति। हिंद महासागर क्षेत्र में भारत की क्या स्थिति है? देखिए पिछले कुछ वर्षों में भारत की जो नीति है इस क्षेत्र के संदर्भ में उसमें बहुत बदलाव आया है। कैसा बदलाव? पहले जो भारत की नीति थी इस क्षेत्र के लिए वो अलग जो है अलगाव की स्थिति थी, अपने आप को सेपरेट रखता था। अब क्या है कि हिंद महासागर क्षेत्र के लिए भारत की जो नीति है वो भारतीय सामुद्रिक हितों से परिचालित हो रही है, ठीक है ना। भारतीय जो सामुद्रिक हित हैं उसको मद्देनज़र, उसको ध्यान में रखते हुए सारी जो है आगे के जो काम है वो इम्प्लीमेंट किए जा रहे हैं।
देखिए क्या है सागर पहल, security and growth for all in the region, जिसको कहते हैं Sagar, security and growth for all in the region, इसको सागर कहते हैं। तो ये जो सागर पहल है इसके द्वारा भारत इस क्षेत्र में स्थिरता और सुरक्षा पर जोर दे रहा है। साथ ही इस रणनीति को मूर्त रूप देने के लिए सागर माला परियोजना पर कार्य कर रहा है। भारत अपनी तटीय अवसंरचना को सुदृढ़ करने की अपनी क्षमता में वृद्धि कर सके, ठीक है ना। सागर माला जो है प्रोजेक्ट पे काम क्यों कर रहा है कि अपनी जो तटीय जो आपके कोस्टल जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको जो है और मजबूत कर सके। तो देखिए भारत न सिर्फ हिंद महासागर क्षेत्र में अपने हितों को साध सकेगा बल्कि डब्ल्यू जो ब्लू इकोनॉमी है, मतलब जो हमारी फिशरीज़ हैं, जो पानी से जितनी इकोनॉमी, जितने तरीके की हम इकोनॉमिक जो है एक्टिविटीज़ कर सकते हैं, जितना इनकम जनरेट कर सकते हैं, तो क्या है, पहली बात तो हिंद महासागर में अपनी स्थिति को जो है मजबूत कर पाएगा और दूसरा है ब्लू इकोनॉमी के लक्ष्य को भी प्राप्त कर लेगा। ब्लू इकोनॉमी पर बल देने तथा हिंद महासागर क्षेत्र के महत्व को देखते हुए कई जो है जो हमारी जो हमारी नई सरकार है, नई सरकार ने अपने शपथ ग्रहण में बिम्स्टेक देश को आमंत्रित किया। क्यों आमंत्रित किया? ब्लू इकोनॉमी पे बल देने और हिंद महासागर के क्षेत्र को महत्व को, जो उसका जो हिंद महासागर का क्षेत्र है उसके इम्पोर्टेंस को देखते हुए शपथ ग्रहण में बिम्स्टेक देखो देशों को आमंत्रित किया गया था। इतना ही नहीं था, भारतीय प्रधानमंत्री ने अपने पहले विदेशी यात्रा के लिए मालदीव और श्रीलंका को चुना, ठीक है। तो ये चीज़ ये जाहिर है, ये जो है बहुत ही जो है विजिबल है कि जो हिंद महासागर क्षेत्र है वो कितना ज़्यादा इम्पोर्टेंट है भारत के लिए। तो कुछ वर्षों में भारत द्वारा हिंद महासागर क्षेत्र को लेकर किए गए प्रयास इस क्षेत्र के संबंध में भारत की बदलती नीति के को प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। तो ये सारी जो एक्टिविटीज़ हैं जो की गई हैं उससे ये पता चलता है कि भारत के लिए जो हिंद महासागर का क्षेत्र है वो कितना ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अब देखिए सागर पहल जिसकी बात हम कर रहे हैं वो क्या है, सागर पहल एक बार देखते हैं। देखिए security and growth for all in the region, इसको कहते हैं सागर। और ये जो है 2015 में प्रधानमंत्री मोदी के मॉरिशस यात्रा के दौरान नीली अर्थव्यवस्था पर ध्यान केंद्रित करने के लिए गढ़ा गया एक सिद्धांत है, ठीक है। तो क्या है Sagar? Security and growth for all in the region, मतलब 2015 में जो प्रधानमंत्री जब मोदी मॉरिशस जाते हैं तो उस दौरान ब्लू इकोनॉमी, नीली जो अर्थव्यवस्था है उस पर जो है फोकस करने के लिए एक सिद्धांत बनाया गया है सागर। यह एक समुद्री पहल है जो हिंद महासागर क्षेत्र में भारत की शांति, स्थिरता, समृद्धि सुनिश्चित करने के लिए हिंद महासागर क्षेत्र को प्राथमिकता देती है। यह विश्व के सभी देशों की नौसेनाओं और समुद्री सुरक्षा एजेंसियों के बीच सहयोग को तेज करने का सहयोग जो है सहयोग प्राप्त करने का एक मंच है, ठीक है ना। कि देश जो जितने विश्व के जो सब जितने देश हैं उनकी नौसेनाएं, उन जो है समुद्री सुरक्षा एजेंसियां, उनके बीच एक बहुत अच्छा सा कोऑर्डिनेशन होना चाहिए।
भारत के संपूर्ण क्षेत्र की सुरक्षा प्रदाता की भूमिका निभाते हुए जो भारत है वो एक जो है सुरक्षा प्रदाता की भूमिका निभा रहा है और सागर पहल हिंद महासागर की एक महत्वपूर्ण जो है भूमिका निभाएगा। सागर पहल जो है वो भी हिंद महासागर में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाला है। ठीक है, यह पहल हिंद महासागरीय सहयोग क्षेत्र यानी Indian Ocean Rim Association IORA के सिद्धांतों के अनुरूप है। ठीक है, नेक्स्ट हमारा है इजराइल फिलिस्तीन संघर्ष पर भारत फिलिस्तीन के पक्ष में। देखिए क्या होता है कि इजराइल और फिलिस्तीन विवाद को लेकर भारत अपने पारंपरिक रुख पर कायम रहा और उसने संयुक्त राष्ट्र में फिलीपींस के पक्ष में मतदान किया। ठीक है, तो इजराइल और फिलिस्तीन का संघर्ष होता है और जैसा कि भारत हमेशा जो है फिलीपींस के सपोर्ट में रहता है, तो फिलीपींस के रुख को कायम करते हुए अपने रुख को जो है आपका पुराना जिस तरीके से भारत सपोर्ट करता रहा था उसी जो है रास्ते पे चलते हुए भारत ने दो जो आपका यूनाइटेड नेशंस है उसमें फिलिस-, फिलिस्तीन के ही पक्ष में जो है वोटिंग की है। ठीक है, जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं देखते हैं क्या है। देखिए इजराइल का फिलिस्तीन से गाज़ा पट्टी को लेकर पुराना विवाद है। गाज़ा पट्टी आप एक बार लोकेशन देखेंगे मैप में कहाँ है गाज़ा पट्टी, तो इजराइल जो है फिलिस्तीन का आपस का विवाद है गाज़ा पट्टी को लेके, जो 1948 से जारी है। इस विवाद के समाधान हेतु संयुक्त राष्ट्र पहल द्वारा पहल की जा रही है। तो संयुक्त राष्ट्र ने इजराइल फिलिस्तीन संघर्ष के समाधान के लिए भारत से एक बड़ी भूमिका निभाने का आह्वान किया है। भारत ने इस मुद्दे पर अपने जो आपका पारंपरिक रुख है उसको दोहराया है। इसमें क्या होता है कि इस विवाद के हल में भारत की जो भूमिका है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकती है। क्यों हो सकती है? क्योंकि भारत और फिलिस्तीन के जो संबंध हैं वो आरंभ से ही काफ़ी घनिष्ठ हैं। ठीक है ना, भारत और फिलिस्तीन के रिलेशंस बहुत ही अच्छे हैं स्टार्टिंग से ही। फिलिस्तीन की समस्याओं के प्रति भारत काफ़ी संवेदनशील रहा है। फिलिस्तीन से मित्रता सदैव भारत की विदेशी नीति का एक अहम हिस्सा, एक अभिन्न हिस्सा रहा है। ठीक है, भारत ने 1947 में संयुक्त राष्ट्र महासभा में फिलिस्तीन के विभाजन के विरुद्ध मतदान किया था और वहीं 1974 में वह पहला गैर अरब देश था जिसने फिलिस्तीनी जनता के एकमात्र और कानूनी प्रतिनिधित्व प्रतिनिधित्व के रूप में फिलिस्तीन मुक्त संगठन को मान्यता दी थी। मतलब क्या है कि इंडिया जो है वो एक लौता देश था जो गैर अरब देश था जिसने फिलिस्तीन मुक्ति संगठन को मान्यता प्रदान की थी। कब? 1974 में। और 1947 में भारत ने यूएन में, यूएन काउंसिल में फिलिस्तीन के विभाजन के विरुद्ध में मतदान किया था। तो देखिए क्या है कि भारत ने फिलिस्तीन के से संबंधित कई प्रस्तावों पर समर्थन किया है। 1988 में वह जो है शुरुआती देशों में शामिल हुआ जिन्होंने फिलिस्तीन राज्य को मान्यता दी थी। जब फिलिस्तीन राज्य बना था तो उसको भारत ने मान्यता भी दी थी।
इजराइल के साथ भारत के संबंधों का को अगर हम देखें तो इसकी शुरुआत कुछ देर से ही हुई है, लेकिन 1992 में इजराइल से भारत के औपचारिक कूटनीतिक संबंध बन गए थे। उन्नीस सौ बानवे में भारत के जो है इजराइल के साथ राजनीतिक कूट कूटनीतिक जो संबंध थे वो औपचारिक संबंध बन गए थे, जो हाल के वर्षों में और ज़्यादा प्रगाढ़ हो गए हैं, उनका स्ट्रेंथ जो है और बढ़ गया है। अब नेक्स्ट जो हमारा है वो है ग्रे लिस्ट में बना रहेगा पाकिस्तान। तो पाकिस्तान ग्रे लिस्ट में क्यों है और ग्रे लिस्ट क्या होती है वो हम देखते हैं। Pak will remain in grey list. देखिए हाल में ही क्या है कि 17 से 22 फरवरी तक पेरिस में financial action task force FATF बोलते हैं कि बैठक संपन्न होती है और इसमें यह फैसला लिया जाता है कि पाकिस्तान को अभी भी ग्रे लिस्ट में बरकरार रखा जाएगा। तो क्यों? फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स एक अंतर्राष्ट्रीय संस्था है जो आतंकी संगठनों संगठनों पर नज़र रखती है, जो टेररिस्ट जो आपके ऑर्गेनाइजेशंस होते हैं उन पे जो है वो ध्यान रखती है। इस संस्था, ये जो संस्था है वो टेरर फंडिंग का सामना करने के लिए मानक निर्धारित करती है, ठीक है ना, नीतियाँ बनाती है और इन नीतियों का कार्यान्वयन सुनिश्चित करती है कि टेरर, जो टेरर फंडिंग होती है वो ना की जा सके, इसको जो है कंट्रोल करने का काम करती है। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं कि ये जो FATF है, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स द्वारा पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में बरकरार रखना भारत की महत्वपूर्ण कूटनीति का जो है एक विजय है। पेरिस में क्या हुआ था कि FATF की बैठक में भारत ने पाकिस्तान के विरुद्ध पुख्ता सबूत पेश किए थे और उसे ब्लैक लिस्ट में डालने की मांग की थी। लेकिन क्या है कि पाकिस्तान विश्व के देशों के विकास के नाम पर लिए गए कर्ज को न केवल आतंकी संगठनों को मुहैया करा रहा है बल्कि स्वयं आतंकी गतिविधियों में भी शामिल रहता है। तो क्या है कि बैठक में पाकिस्तान ने ग्रे लिस्ट से बाहर किए जाने की मांग की थी और जिसे जो है खारिज कर दिया गया। सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि पाकिस्तान जो है हमेशा पाकिस्तान को कार्रवाई से बचाने वाला जो चीन है और सऊदी अरब, उसने भी इस बार ग्रे लिस्ट जो है ने भी इस बार ग्रे लिस्ट से बाहर किए जाने की पाकिस्तान की मांग का समर्थन नहीं किया। तो चीन और आपका सऊदी अरब है जो बहुत हितैषी रहता है जो है पाकिस्तान का, तो वो हमेशा समर्थन करते हैं हर चीज़ में, लेकिन इस बार जो है ग्रे लिस्ट से बाहर निकालने का कोई समर्थन उन्होंने नहीं किया। अब देखिए आतंकी फंडिंग की हकीकत पता करने के उद्देश्य से 2018 में FATF के एशिया पैसिफिक ग्रुप की 9 सदस्य टीम पाकिस्तान गई थी और टीम ने अपनी जांच में ये पाया कि पाकिस्तानी जो आतंकी फंडिंग को रोकने के लिए पाकिस्तान के ने जो भी अटेम्प्ट किए हैं, जो प्रयास किए हैं और जो कानूनी ढांचा बनाया है वो बिल्कुल पर्याप्त नहीं था।
जो टीम की जांच की रिपोर्ट है उसके आधार पर एफएटीएफ द्वारा पाकिस्तान को इसी वर्ष ग्रे लिस्ट में डाल दिया गया था। 2020 में फरवरी में संपन्न एफएटीएफ की बैठक में पाकिस्तान को सुध, सुधार के लिए अक्टूबर 2020 तक का समय दिया गया था कि आप जो है अक्टूबर 2020 तक आप थोड़ा सा डेवलपमेंट दिखाइए जो है दिशा में, कोई ऐसा नया जो है सख्त कानून बनाइए कि जो टेरर फंडिंग है उसको रोका जा सके। और ये भी चेताया गया था कि वह आतंकी फंडिंग रोकने के लिए एक्शन प्लान पर काम करे। यह चेतावनी भी दी गई थी कि यदि पाकिस्तान एफएटीएफ को संतुष्ट नहीं कर पाया तो उसे काली सूची ब्लैकलिस्ट में डाल दिया जाएगा। तो देखिए क्या होता है कि 2012 और 2015 में पाकिस्तान को ग्रे सूची में पहले भी डाला जा चुका है और ये अब की बार फिर से डाला गया है। ठीक है, ग्रे लिस्ट और ब्लैक लिस्ट क्या है एक बार हम समझ लेते हैं। तो देखिए, जिस देश पर यह संदेह होता है कि वह किसी ऐसी कार्यवाही, कोई ऐसी कार्यवाही नहीं कर रहा है जिसके, जिससे आतंकी जो संगठन है उनकी फंडिंग ना हो, उसकी फंडिंग रुक जाए, तो उसे ग्रे लिस्ट में डाला जाता है। और यदि यह साबित हो जाए कि उस देश से आतंकी संगठन को फंडिंग हो रही है और रोकथाम की जो कार्यवाही करनी चाहिए वो नहीं कर रहा है, फंडिंग हो रही है उस देश में और कोई कार्यवाही भी नहीं हो रही है, तो उसका नाम जो है ब्लैक लिस्ट में डाल दिया जाता है। तो ग्रे लिस्ट में शामिल जो भी जो देश हैं, जो उसमें जाते हैं देश को, उनको अंतर्राष्ट्रीय संस्थानों और विश्व के देशों से ऋण प्राप्त करने में बहुत समस्या आती है। ठीक है, क्योंकि वो ऑलरेडी ग्रे लिस्ट में है तो उनको जो है अगर कोई डेप्ट लेना है तो वो जो है उनको आसानी से नहीं मिल पाता। तो ये हमारा जो है अभी तक जो हमने कवर किया और नेक्स्ट वीडियो में इसके आगे के वीडियोस को, आगे के टॉपिक्स को हम कवर करेंगे। Thank you so much for watching. Thank you.